अस्सलामुअलैकुम students, welcome to MCPS online classes, class second, subject Hindi, chapter nine, part second. Students, ये है हमारा चैप्टर नंबर नाइन, बुलबुल। इसमें हमने बुलबुल के बारे में बहुत कुछ पढ़ा था, जैसे कि वह ब्राउन कलर की होती है, उसके सर पर कलगी होती है जिसे सिपाही बुलबुल कहते हैं, और उसके पूंछ के नीचे रेड कलर होता है और उसकी पूंछ का जो सिरा होता है वो वाइट कलर का होता है। तो इसी तरीके से हमने लास्ट वीडियो में बहुत कुछ पढ़ा था। अब जो है हम इसके आगे रीड करेंगे और बुलबुल के बारे में और भी बहुत सारी बातें जानेंगे। तो आइए अब हम इसको रीड करते हैं। बुलबुल पीपल या बरगद के पेड़ पर कीड़े ढूंढकर खाती है। अब बुलबुल खाती क्या है? बुलबुल जो है वो पीपल के पेड़ पर एक तो ज़्यादातर रहती है और वहाँ से वो क्या खाती है, उसके कीड़े मकोड़े खाती है। वह हमारी तरह सब्जी और फल भी खाती है। अब बुलबुल जो है वो सब्जी और फल भी खाती है। अमरूद के बगीचे या मटर के खेत पर बुलबुल काफ़ी ज़ोर से हमला करती है। अब उसको अमरूद और मटर ये दो चीज़ ज़्यादा पसंद होती है, इसलिए वो उनके मटर के जो खेत होते हैं और अमरूद के जो बागान होते हैं वो वहाँ बहुत ज़्यादातर हमले करती हैं और वहाँ से वो अमरूद खाती हैं और मटर खाती हैं। वह अपना घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पौधों की पतली जड़ों से बुनती है। अब बुलबुल जो है वो अपना घोंसला कैसा बनाती है? वो बनाती है घास से, सूखी हुई घास और जो पतली पतली सी जो जड़ें होती हैं पौधों की, उनसे मिलाकर वो अपना घोंसला बनाती है। घोंसला अंदर से एक सुंदर कटोरे जैसा दिखता है। अब उसका जो घोंसला होता है, नेस्ट जो होता है उसका, वो कटोरे की तरह होता है, एकदम गोल होता है और बीच में जैसे कटोरे बाउल के अंदर बीच में खड्डा होता है और एक सुंदर सा प्याला होता है, उसी तरीके से उसका घोंसला भी बहुत ही सुंदर कटोरे जैसा बना हुआ होता है, मतलब वो बनाती है। बुलबुल एक बुलबुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है। बुलबुल जो है वो एक बार में दो या तीन अंडे देती है। कितने अंडे देती है? दो या तीन। उसके अंडे हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। अब उसके अंडे कैसे होते हैं? हल्के हल्के गुलाबी कलर के। एक बार जब हम उनको देखते हैं तो वो हमें गुलाबी रंग के दिखाई देते हैं। पर उसमें होता क्या है उसका, उसमें देखिए, तुम्हें उन्हें ध्यान, तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल, कुछ भूरी और कुछ बैंगनी बिंदियाँ दिखाई देंगी। अब उसके अंडे पे क्या होता है, वो सब आ, आ, हमको दिखाई तो गुलाबी रंग के, पिंक कलर के दिखते हैं, लेकिन एक्चुअल में उस पर छोटी छोटी सी लाल, भूरी और बैंगनी बिंदियाँ दिखाई देती, छोटी छोटी बिंदियाँ ऐसे बनी हुई होती हैं। उस वजह से वो सारे कलर मिक्स होकर हमको एक बार में कैसा कलर दिखाई देता है, गुलाबी रंग दिखाई देता है। तो बुलबुल के बारे में हमने इस चैप्टर में बहुत कुछ पढ़ा है और हमें आज हमने इस वीडियो में जाना कि बुलबुल जो है वो उसे कीड़े मकोड़े खाती है और अमरूद और मटर उसको ज़्यादा पसंद होते हैं। वह अपना घोंसला किससे बनाती है? छोटे छोटे पौधों की पतली पतली जड़ों से और सूखी हुई घास से बनाती है। और अंडे जो है वो दो या तीन एक बार में देती है और हल्के गुलाबी रंग के वो हमें दिखाई देते हैं। तो ये यहाँ हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है और नेक्स्ट वीडियो में या नेक्स्ट हम इसकी जो पिक होगी हम उसमें उसके क्वेश्चन आंसर्स और बाकी सारी एक्टिविटीज़ करेंगे। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ आ गया होगा और बुलबुल के बारे में बहुत कुछ आपको जानकारी भी मिल गई होगी। Thank you, have a nice day.